हेलो दोस्तों आज मैं आपको सिखाऊंगा लेडिस सूट के गले को सही तरीके से सेट करना ताकि जब भी हम ये गला सेट करते हैं तो हमारा थोड़ा बहुत छोटा बड़ा रह जाता है ये देखे मुड़े की तरफ लेकिन जो तरीका माज आपको बताऊंगा बिल्कुल एक सोला होग रहता है तो देखे सबसे पहले तो मापको गला कटिंग करना सिखाऊंगा चिप का न सिखाऊंगा और फिर सिलाइक करना सिखाऊंगा आज आपको गला परफेक्ट तरीके से बैठाना आ जाएगा सूट में यह देखिया हमारी पेपर पेस्टिंग है यह पेपर पेस्टिंग अच्छे वाली हमने खरीद दी है इसके पैचानी है कि इसका कागज मोटा आता है इसमें दाने दाने रहते हैं हमने गले की चोड़ा 3 इंच रख लिया है हमारी गले की लंबाई 7.5 इंच है तो इस तरह हमने 8 इंच इसको रख लिया हाफ इंच दबाव निकल जाएगा और इधर भी हम निशान लगा देंगे अभी आपको यहां से एक इंच का निशान लगाना है और यहां से आपको कोलाई दे देनी है आपकी बिल्कुल प्रफेक्ट कोलाई आएगी यह अभी हम गला काट देंगे तो देखिए यह अभी हमारा गला कटिंग हो गया है अभी मैं इसको आपको कपड़े में चिपकाना सिखाऊंगा सही तरीके से थाकि आपके गले की गोलाई बिल्कुल प्रफेक्ट आए देखिए इस तरह आपको कपड़े के अंदर रख चिपकाना है जिस कपड़े में उसके रख लेना है और जो हमारा बीच का हिस्सा कटा हुआ था उसको इसके अंदर रखना है और इस तरह आपको सेटिंग कर लेनी है गलेगी बिल्कुल इसके बराबर आपका गला बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा और इसको दीरे से उठाके चिपका देना है अगर आप इसको बीच में नहीं रखेंगे तो आपका गला परफेक्ट नहीं बैठेगा थोड़ा बहुत इदर उदर किसा की जाता है यह हमारा गड़ा चीपक गया है साइड से एक पैर का दबाव काट रखके कपड़ा काट देंगे एक्स्ट्रा अभी देखे इसमें क्या काम करना है मैं आपको बताता हूँ जो हमने बीच का हिस्ता काटा था यह हाफ इंच हमने दबाव का रख लिया है एक पैर का दबाव और इसको बिल्कुल प्रफेक्ट तरीके से इसके इंदर रखके इसके प्रापर हम भी इस सेंटर कटिंग कर देंगे जहान रखना बिल्कुल बीच ओ बीच सेंटर माना चाहिए इधर हम दबाव का छोड़ देंगे यह देखिए इसी तरह हम सूट का भी सेंटर लेके उसका भी सेंटर कटिंग कर देंगे जितना हमने गले का कटिंग किया है यह देखिए हमने एक पैर का दबाव जो हमने रखा तो यहां पर भी रख देंगे और बीच सेंटर से उतना हम काट देंगे तो चलिLou अब इसको सिलाई करना सिखाता हूँ ये देखे, सबसे पहले आपको गढ़े में जो हमने एक्ष्टा दबाव रखता था उसको हम सिलाई कर देंगे ध्युक्रपर विन्स नहीं सिलाई हो गया है अब इसको हम स्वूअट में रखके ये कट से कट आपको मिलाना है और आप आसानी से अपना गला परफेक्ट तरीके से चिलाई कर सकते हैं ये देखे कट से कट हमने मिला रखा है बग कि आपको कहीं भी टेंशन लेने की जुरूत नहीं है बस कट से कट मिला के आपको चिलाई लगा देना है अभी इसका हम एक्स्ट्रा हश्चा काट देंगे अपना एक प्यार का दबाव रखके और इसके बीच में कुट लगा देंगे जगे जगे पर अब इसको पल्ती करके या तो प्रेश से बेठा लीजी या नाखून से बेठा लीजी मैं तो इसको नाखून से बेठा दूँगा और इसके किनारी पर एक शिलाई लगा देंगे लब की शिलाई तो ये देखिए ये था हमारा गला परफेक्ट तरीके से बैठाने का तरीका